मैं सीकर से मैं सीकर से अनीता शर्मा, भाजपा महिला मोर्चा जिला अध्यक्ष। मैं हमारे देवता रूपी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के चरणों में सीकर की जनता की तरफ से प्रणाम करती हूँ। मैं कहना चाह मैं सबसे पहले भारत माता के सीकर की जनता की ओर से नारे लगवा रही हूँ। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मेरा एक सवाल है आपसे कि जब से केंद्र में भारत केंद्र में हमारे भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, तब से लेकर शिक्षा के क्षेत्र में स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक शिक्षा को बहुत आगे बढ़ावा मिला है, काफी ठोस कदम उठाए गए हैं। लेकिन अधिकांश गांवों में और जो जमीन से जुड़े हुए हैं वहां तक ये बात नहीं पहुंच पा रही है। तो मैं आपसे कहना चाहूंगी कि इसको आगे बढ़ाने के लिए, आम जनता तक पहुंचाने के लिए शिक्षा के क्षेत्र में हमें क्या करना चाहिए? जय हिंद।
अनीता जी, आपने बहुत ही सवाल महत्वपूर्ण पूछा है। देखिए, हमारी भाजपा सरकारों का भी, आप बैठिए, आराम से बैठिए। भाजपा सरकारों का विजन है कि हम जो भी करें समग्रता में करें। हमारी सोच और हमारे काम का तरीका टुकड़े टुकड़े में नहीं, चीजों को पूर्णता से करना है। हमने देश में एजुकेशन सिस्टम को सुधारने के लिए जो भी कदम उठाए हैं उसमें इसी विचार का प्रवाह है। एक शिक्षित व्यक्ति ही प्रगतिशील समाज और समृद्ध राष्ट्र के निर्माण में अपनी प्रभावशाली भूमिका निभा सकता है। और इसलिए हमारी सरकार का प्रयास है कि स्कूल स्तर से ही बच्चों को ऐसी शिक्षा मिले जो उन्हें आसपास के समाज से जोड़ने वाली हो, आत्मनिर्भर बनाने वाली हो। शिक्षा केवल पुस्तकों को पढ़ने तक ही सीमित नहीं होनी चाहिए, बल्कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो व्यक्ति के जीवन निर्माण से ले करके समाज की जरूरतों और राष्ट्र के निर्माण तक में काम आए। इसी विजन के साथ हमारी सरकार स्कूल स्तर से ही इनोवेशन को बढ़ावा दे रही है। इसके लिए देश भर के साढ़े तीन हजार से ज्यादा स्कूलों में अटल टिंकरिंग लैब स्थापित की जा चुकी है। इसमें स्कूली बच्चों में पढ़ाई के साथ ही इनोवेशन की प्रवृत्ति बढ़ाने पर फोकस किया गया है। साथियों, हमारी सरकार एजुकेशन सेक्टर में निवेश पर भी ध्यान दे रही है। शिक्षा का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाने के लिए राइज, आर I S E यानी revitalising of infrastructure and system in education, इस राइज कार्यक्रम को हमने व्यापक रूप से शुरू किया है। इसके साथ ही सरकार ने H E F A यानी हायर एजुकेशन फंडिंग एजेंसी की स्थापना भी की है, जो उच्च शिक्षा संस्थान के गठन में आर्थिक सहायता मुहैया कराएगी। सरकार ने राष्ट्रीय उच्च शिक्षा अभियान का बजट भी तीन गुना बढ़ाने का निर्णय किया है। बीते चार वर्षों में देश में बहुत सारे नए आईआईटी, आईआईएम, ट्रिपल आईटी और नए केंद्रीय विश्वविद्यालय खोले गए हैं। इतना ही नहीं, सरकार ने बड़ी संख्या में उच्च शिक्षा संस्थानों को स्वायत्तता भी प्रदान की है ताकि वे अपने अनुकूल पाठ्यक्रम बना सके और आत्मनिर्भर होकर कार्य कर सके। इसका उद्देश्य शिक्षा की गुणवत्ता तो सुधारना है ही, इससे उन शिक्षा संस्थानों को सर्वश्रेष्ठ बनाने में भी मदद मिलेगी। अब तक देश के लगभग 60 हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट और विश्वविद्यालयों को ग्रेड ऑटोनॉमी दी जा चुकी है। शिक्षा के क्षेत्र में हो रहे इतने बड़े बदलाव को चर्चा के केंद्र में लाने का काम भी हम कार्यकर्ताओं का ही है, आप ही लोगों का तो है। इस बदलाव को हर स्तर पर आप ही को तो प्रचारित करना है।